हेलो व्हाट्सअप गाइस, आज हम इस वीडियो में देखेंगे dynamic contact section in React version 19 क्या होता है इसका मतलब मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हो ये जो एक पर्टिकुलर सेक्शन आपको दिखाई दे रहा है, मैं थोड़ा सा कम जूम करता हूँ, या दिस वन, ये वाला जो है स्पेशली ये वाला, यहाँ पे आप देख सकते हो we have one particular section, ये दूसरा एंड ये तीसरा सेक्शन है। एंड एक चीज़ आप फिगर आउट करोगे तो यहाँ पे एक चीज़ कॉमन है एंड that is अगर आप देखोगे कि find us Pune Maharashtra, find us Pune Maharashtra, find us Pune Maharashtra, but हाँ मैंने एटलीस्ट आइकन चेंज किया हुआ है, ठीक है। तो ये सबसे पहले तो ये जो एक पर्टिकुलर सेक्शन है हमारा, ये कॉमन पेरेंट सेक्शन, ये क्रिएट करना बहुत ईजी है with the help of H T M L and then C S S. And इसको क्रिएट करने के लिए गाइस आप ऑब्वियसली एक आइकन लोगे, जो दो पैराग्राफ लोगे एंड वन बाय वन इसको रख दोगे। तो इन शॉर्ट आप क्या करोगे, आप कुछ इस तरीके का कोड लिखोगे, राइट। ये पहला हो गया आपका, ये हो गया मेरा दूसरा, ये हो गया मेरा तीसरा। एंड मुझे मालूम है कि ये आइकन के साथ ये मैच नहीं कर रहा है, ओ भाई हो, इस जगह पे अगर आप देखते हो राइट, तो ये फाइंडस एंड ये जो है ये सेम नहीं है। अगर मुझे इसको डिफरेंट करना होता, कुछ और लिखना होता, मैं क्या करता, फाइंडस के बदले मुझे मालूम है वो मेल है तो मैं लिख देता यहाँ पे मेल टू करके, एंड मैं यहाँ पे कुछ डेटा चेंज करूँगा, मेरा वो डेटा वहाँ पे चेंज हो जाएगा कुछ इस तरीके से, ठीक है। बट आपने कभी एक चीज़ सोचा है कि चलो ये तो तीन था तो इतना हो गया, एक बार, दो बार, तीन बार, कल के दिन सपोज दस, सौ, हजार आ गए, तब आप, आपको क्या करना पड़ेगा, आपको मालूम है ना, आप इसी सेम पीस ऑफ कोड को करोगे कॉपी, यहाँ पे आओगे, करोगे पेस्ट, करोगे पेस्ट, करोगे पेस्ट, करते जाओगे, करते जाओगे, करते जाओगे, एंड, एंड ये तरीका बिल्कुल भी सही नहीं है। पहले ठीक था, बट जब रिएक्ट आया and React is all about your component, then ये तरीका नहीं करना है, क्योंकि हमें क्लियर दिख रहा है यार। देखो ना, ये एक पर्टिकुलर लाइन हर जगह सेम है, हर जगह सेम है। इवन ये जो क्लास का नाम है हर जगह सेम है, ये वाला जो डीव है ये हर जगह सेम है, सब कुछ सेम है, खाली डिफरेंट है तो एक आइकन का नाम, ये फाइंडस, अरे पुणे महाराष्ट्र। इसके अलावा ये जो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, ये नौ लाइन गाइस, नौ में हार्डली सिर्फ तीन लाइन चेंज हो रही है, बाकी सब सेम है। एंड उस नौ लाइन में भी तीन लाइन को चेंज करने के लिए डिफरेंट डिफरेंट हमें वापस वो नौ नौ लाइन लिखने, देखो ना इतना कुछ सिमिलरिटी है यहाँ पे। तो इसको अब मैं आपको रिएक्ट के तरीके से बताता हूँ, ठीक है। तो सबसे पहले मैं क्या करूँगा, सबसे पहले तो जितने भी ये कोड है सबको हटाओ, राइट। तो यहाँ पे इसको भी मैंने हटा दी, see all we only need one part, at least एक तो भी मुझे चाहिए, ठीक है, ऑल राइट, ठीक है। सो अब आप क्लियरली देख सकते हो, सो ये एंड ये, सो मैंने बस अब मेरे पास सिर्फ एक है, अगर मेरे पास सिर्फ एक होगा तो मुझे दिखेगा भी सिर्फ इस तरीके से एक ही, ठीक है, मेरे को सिर्फ एक दिखेगा। अब मैं क्या करता हूँ देखो, लेकिन मुझे वो सारे डेटा एक दो तीन, वो तीन मुझे चाहिए थे, तो उसके लिए हमने क्या किया, मैंने एक जेसन फाइल क्रिएट की।
ये सबसे बेस्ट तरीका है, जब भी आपको लगता है कुछ चीज़ है जो कार्ड्स के फॉर्म में है या लिस्ट के फॉर्म में है या टेबल्स में आपको दिखाना है, then it's best to create a JSON for that particular section. ये कहीं पे भी आप यूज़ कर सकते हो, सोशल मीडिया कहीं पे भी। तो ये मेरा first array of an object है बेसिकली, जिसमें we have this first part, जिसमें आप देख सकते हो बहुत easily M D place find sir ये। देन दूसरा आप देख सकते हो जिसमें देखो आइकन चेंज हो गया, कॉलस, ये मेरा मोबाइल नंबर नहीं है। देन थर्ड हमारा जो ऑब्जेक्ट है कुछ और आइकन का नाम mailers, and this is my actual mail ID contact at the rate Codify dot com. And guys हम, uh, React बेसिकली मंथ सीरीज का online classes and then internship लेके आने वाले। If you want let me know in the comment section. आपका वो मोटिवेशन, आपका वो जो हौसला जो है हमें और मोटिवेट करेगा, ठीक है। पहला स्टेप ये था, जस्ट आपको एक फाइल क्रिएट करना है। हालांकि ये एरे ऑफ एन ऑब्जेक्ट है, बट मैंने फुटर कॉन्टैक्ट डॉट जेसन करके नाम दी है, एंड जिसको कि मैंने आप देख सकते हो सोर्स के अंदर एपीआई करके फोल्डर है, वहाँ पे बना के छोड़ दिया फुटर कॉन्टैक्ट डॉट जेसन, ठीक है। ऑलराइट, अब मैं फुटर वाले पे आऊँगा एंड यहाँ पे आप देख सकते हो वो जो तीन, अ, हमारे icons है वो मैं ऑलरेडी इंपोर्ट कर चुका हूँ। बेसिकली ये हमारा वर्ल्ड बेस्ट React वर्जन 19 का सीरीज का ही पार्ट है, जहाँ पे एवरीडे मैं कुछ प्रैक्टिस करवा रहा हूँ आप लोगों से। एंड आप देख सकते हो कि हम एवरीडे कुछ ना कुछ अभी प्रैक्टिस कर रहे हैं, लाइक ये पूरा दो घंटे का एक्सियोस के साथ CRUD operation, dynamic accordion, then कल के दिन नेप बार बताया था, तो उसी को ही मैं कंटिन्यू करके आज ये बना रहा हूँ, ठीक है। So what I will do, import, ठीक है, मैं यहाँ पे चलता हूँ एंड बेसिकली उसको मैं, आ, करता हूँ footer contact from dot forward slash, dot dot forward slash dot forward slash, all right, यहाँ पे आ गया। तो गाइस ये जस्ट आपको देखना है, ये जो पार्ट है ना हमारे जो, अ, रिलेटिव जो पार्ट है, इसको आपको मेक श्योर करना प्रॉपर हो जाए ये। अब ये जो फुटर कॉन्टैक्ट है इसके अंदर मेरे सारे डेटा आ चुके होंगे, ठीक है। सो अब मैं क्या करूँगा, देखो ये जो पर्टिकुलर पीस ऑफ कोड है ये बार बार रिपीट हो रहा है, तो इसको मैं थोड़ी देर के लिए साइड करता हूँ। अब मुझे इसको लूप पे चलाना होगा। सो ये आप जावास्क्रिप्ट की दुनिया में घुसे and here we have this footer contact and I think spelling भी तो मैंने रॉन्ग लिखा, कॉन्टैक्ट, कॉन्टैक्ट, ठीक है, डॉट मैप। एंड गाइस अभी आपको लग रहा होगा ये बहुत सिंपल है, वेट, एक ज़रा वेट कीजिए आप, क्योंकि हमें यहाँ पे आइकन भी ऐड करना है, ये वाला ही आइकन, एंड ये आइकन को हम डायरेक्टली ऐड नहीं कर सकते कभी भी जेसन में। तो यहाँ पे भी मैं आपको एक ट्रिक बताऊंगा वो आप कैसे कर सकते हो, जरा सा सब्र रखिए, ठीक है। So let's go, uh, return over here and, uh, एक काम करते हैं, ये जो पर्टिकुलर पोर्शन है एज इट इज़ रखो, ये जो है इसको यहाँ से उठाओ एंड यहाँ पे पेस्ट कर दो, ठीक है। एंड यहाँ पे करंट डेटा जो भी होगा सो होगा। सिर्फ इतना भी अगर आप कर दोगे तो ये देखो आपको ऑटोमेटिक कितनी बार आ गया, तीन बार आ गया। देखो ये आपको ऑटोमेटिक तीन बार आ गया। ये है ना कितना ज़्यादा ऑसम, जस्ट एक लाइन हमने आई गेस दो या तीन लाइन एक्स्ट्रा ऐड कर दी एंड मेरा ये काम हो गया कितनी ईजिली। अब मुझे इस डेटा को चेंज करना है, ठीक है। So let's destructure this part. So const, here we have a icon, then we have a title and I guess we have a details. या icon, title and then details, perfect. Then यहाँ पे चलते हैं and then we have this current data. अब आपके मन में होगा आइकन है तो यहाँ पे चलो आइकन रख देते बच्चों वाला काम। देन आपको लगा होगा फाइंडस में हम टाइटल रख लेते, चलो ये तो ठीक है, यहाँ तो कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाला टाइटल। एंड ये जो पर्टिकुलर पोर्शन है इसको हटाऊंगा, ये वी हैव अ details, ठीक है। ऑलराइट, जो थोड़ी देर पहले कितना लंबा चौड़ा था, अब देखो कितना सिंपल सा हो गया है, राइट। अब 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 कितना भी, अब आपको कुछ नहीं करना है, जितना डेटा ऐड करना है बस यहाँ पे वो डेटा ऐड करते जाओ, ये ऑटोमेटिक यहाँ पे आएगा। अब इसको छूना भी नहीं आपको। एंड बूम गाइस, ये देखो, ये देखो, आप देख रहे हो क्या हो गया, ये देखो मेलस पहले सभी एक ही थे, याद है कुछ तो, finders Pune Maharashtra, finders Pune Maharashtra, but at least now you can see ये कितना मस्त लग रहा है। बट ये जो लोकल सार्फ है एंड बेसिकली ये जो एम डी प्लेस है, हमारे icons, मुझे icons तो दिख नहीं रहे। नाउ मैंने कहा था ना कि ये आपको लगा होगा सिंपल, बट अब icons मैं कैसे दिखाऊं सोचो, क्योंकि मैं आपको बताता हूँ। देखो icons तो मुझे यहाँ से मिलता है, ठीक है, मैं लेके चलता हूँ React icons. So here we have this React icons. यहाँ पे लेट्स से कॉल या कुछ भी अगर आप लिख दोगे तो इस तरीके से आपको मिलता है। एंड राइट साइड में आपको पूरा डेटा यहाँ पे इस तरीके से आता है, just you need to copy and paste, right. So basically ये भी एक कंपोनेंट के फॉर्मेट में आपको मिलता है। बट जब मैं यहाँ पे उसको ऐड कर रहा हूँ, ये तो कंपोनेंट नहीं है, ये तो सिंपल मैं क्या कर रहा हूँ, आइकन पे मैं जस्ट उस वैल्यू को गेट कर रहा हूँ, राइट। अगर आप सोचते हो चलो इसको क्यों ना मैं एक आइकन ही बना दूँ, आई मीन एक कंपोनेंट का रूप दे दूँ इस तरीके से, तो गाइस अगर आप ये सोच रहे हो, ठीक है, तो फिर तो ये एरर आ जाएगा, है ना, वैल्यू एक्सपेक्टेड बता रहा है। एंड अगर आप ये सोच रहे हो वो जो वैल्यू है, चलो ठीक है, कौन सा ये आई आई ओ कॉल वाला, ये वाला, इसको मैं यहाँ यहाँ पे इंपोर्ट करा लूँगा, तो ये नहीं होगा क्योंकि जेसन फाइल में आप इंपोर्ट कहाँ से कराओगे। तो अब आप क्या करोगे बताओ, अटक गए ना आप यहाँ पे कि बाकी सब तो ठीक था, द मोमेंट बात आइकन की आई तो वो नहीं हुआ। तो गाइस इसका स्टाइल मैं आपको बताता हूँ, ट्रिक क्या है, ठीक है। ये ट्रिक को जानना बहुत ज़रूरी है। सबसे पहले तो जो भी आपका कंपोनेंट होगा उस कंपोनेंट को भी आप एज ए स्ट्रिंग की तरह ही मानो। ये आईओ जो भी है आप देख सकते हो यहाँ पे, ये कंपोनेंट है, ठीक है। तो मैं साइड के ये इसको हटा रहा हूँ, मैं एज अ स्ट्रिंग यहाँ पे उसको एज्यूम कर रहा हूँ एंड मैंने गेट कर ली। अब मुझे यहाँ पे वो एज अ स्ट्रिंग मिल रहा है, राइट, बट मुझे उसको एज अ कंपोनेंट दिखाना है। तो हम क्या करेंगे, थोड़ा सा अब आपको अब पीछे लेके चलता हूँ, you know if you remember हमारा यहाँ पे world best JavaScript course already है, part one, part two and part three. तो ये जो पार्ट टू है एडवांस, इसमें हमने ऑब्जेक्ट के साथ खेला था एंड मैंने उसमें बताया था कि डायनेमिक वैल्यू कैसे आप गेट कर सकते हो इन ऑब्जेक्ट्स। तो वो अब अब यहाँ पे आपका काम आएगा, ठीक है, कि देखो कैसे। लेट्स गो विथ कॉन्स्ट, कोई भी आप एक ऑब्जेक्ट बनाओ। सो, uh, मैं नाम दे देता हूँ आइकन मैप, बेसिकली मैपिंग करेंगे अब हम यहाँ पे, ठीक है। अब ध्यान से देखना, सो ये सारे जो भी है ये ठीक है, ये ये तो ऑब्वियसली यही है ना। देखो ना M D place I O call साहब, तो ये जो पार्ट है इसको मैं कॉपी करूँगा एंड इसके ये तो अब की हो गया, we have a value also. तो वैल्यू में मैं इसी को ही अब कंपोनेंट के फॉर्म में देने वाला हूँ, मेरा काम हो गया। सो नाउ अब मैं क्या करूँगा, icon map and then dot, इस तरीके से, ठीक है, ऑल राइट। अब आपको, अब अगर आप ये सोच रहे हो कि डॉट अगर मैं लगा दूंगा तो अब मेरा काम हो गया, क्योंकि आइकन मैप डॉट ये जो भी है मेरे को कंपोनेंट की वैल्यू दे देगा एंड मेरा काम हो गया, राइट। आपको ऐसा लग रहा होगा, बट इन रियलिटी वो गायब हो गया, कुछ भी नहीं, यहाँ पे आपको कुछ भी नहीं मिला, कोई आइकन आपको नहीं मिला। क्यों? क्योंकि द मोमेंट अगर आप इस तरीके से करो तो ये एज्यूम कर रहा है कि आइकन मैप तो चलो एक ऑब्जेक्ट है, no problem, but dot icon वो एक की को फाइंड आउट करने की कोशिश कर रहा है। इट मीन्स कि हाँ, अगर इसको आपने आइकन कर दिया होता तो ये आपका काम करता, क्योंकि वो डॉट आइकन एक की को फाइंड आउट करने की कोशिश कर रहा है, but in reality we don't have any such key. हमारे पास तो ये है M D place and all, तो ये एम डी प्लेस यहाँ पे चाहिए। अब ये तो आपको पता चल गया कि ये तो स्टैटिक है, नॉर्मल की है, बट मुझे तो डायनेमिक चाहिए ना। सो हम क्या करेंगे, instead of dot we will use the array, इस तरीके से एरे फॉर्मेट। सो ये आपका ऑब्जेक्ट है, ऑब्जेक्ट में अगर आप एरे बेसिकली स्क्वायर ब्रैकेट्स के अंदर अगर आप वो की का नाम पास करते हो, इट मीन्स अब ये जो होगा आइकन, समझ रहे हो, ये वाली आइकन की जो वैल्यू वो यहाँ पे आ जाएगी। आप इस तरीके से समझ लीजिए। तो icon map dot M D place कुछ ये ऐसा हो जाएगा अब। एंड देखो काम हो गया ना, ये देखो। एंड सिर्फ मुझे एक ही का आइकन आया, बाकी के आइकन मुझे नहीं आए। क्यों? क्योंकि द मोमेंट मैंने ये वाला कोड लिखा, आइकन में we have only M D place, तो उसको ये तो मिल गया, लेकिन सेकेंड टाइम हमारा आइकन में क्या था, आईओ कॉल शार्प, उसको ये नहीं मिला। तो इसको कॉपी करो, यहाँ पे आओ इस तरीके से, comma, and then third one is this one. अब आपने देखा गाइस, मैंने कहा ना कि रिएक्ट में बस थोड़ा सा दिमाग लगाना है, ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा, अब आपका ये काम हो जाएगा। देखो अब हो गया मेरा काम, अब मुझे कुछ नहीं करना है, बस खत्म। एक बार इतना कर दिया एंड बूम गाइस, ये देखो ये हो गया आपका पुणे महाराष्ट्र। एंड यहाँ पे अगर आपको दिखाऊं तो we have a call us, mobile number, mail us and ये contact at the rate Codify. Starting में मैंने दिखाया था कि गाइस भले ही आइकन मैंने चेंज की थी बट टेक्स्ट मैंने चेंज नहीं किया, क्योंकि मुझे बोर लग रहा था। मुझे मालूम है कि इसको चेंज करने के लिए वापस वहाँ जाके वो टाइप चेंज करना है, बट अब कुछ नहीं करना मुझे। अब कल के दिन कुछ भी अगर आपको ऐड करना हो सिंपली यहाँ पे आओ, है ना, जस्ट यहाँ पे आइए, एक और मेलस कॉन्टैक्ट नहीं, चलो थापा एट द रेट कोडिफायर को कर देना इस तरीके से। तो देखो डेटा यहाँ पे ऑटोमेटिक एक और ऐड हो गया। I know वो उसके नीचे ओवरलैप हो रहा है बट इट्स फाइन. बट कहने का मतलब है कि अब आपको छूना भी नहीं है कोड को, एल्स हमें एक और वो जो नौ लाइन का कोड था उसको कॉपी पेस्ट करना पड़ता था, बट अब कुछ नहीं, बस यहाँ पे ऐड कर दो, आपका काम हो गया। So guys this is how हम रिएक्ट में काम करते हैं and this is the power of your component, जहाँ पे कैसे आपने इसको लाइक कितनी इजीली कर दिया। इफ यू वांट आप इसको फर्दर लाइक एक अलग फाइल बना सकते थे, बट मैंने दिखाया कि लाइक हाँ आप इस तरीके से सिंपली कर सकते हो। सो, मैं आशा करता हूँ गाइस आज आपको कुछ नया जरूर सीखने मिला होगा एंड जो हमारा फाइनल प्रोजेक्ट होगा वेबसाइट का, कुछ उसका थीम ऐसा ही होने वाला है। तो मेरी पूरी कोशिश है कि गाइस आप लोगों को वो अच्छे से मैं सिखा सकूँ एंड आप लोगों को अच्छा लगे फील होके, क्योंकि हमने रिएक्ट में ऑलमोस्ट हमारे हंड्रेड वीडियो कंप्लीट होने वाले। तो गाइस अभी तक प्लीज़ इतनी मेहनत सौ दिन कंटिन्यूस मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ, तो उसके लिए अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा एंड अगर आप जल्द से जल्द फाइनल प्रोजेक्ट देखना चाहते हो तो गाइस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Let's hit seven lakh subscribe, हम बहुत करीब है यार, ऑलमोस्ट एट सिक्स नाइन्टी नाइन या सिक्स नाइन्टी हो चुका है। सो प्लीज़ वीडियो को लाइक, दोस्तों को भर भर के share and if you want internship and या online classes let me know in the comment section and subscribe करना बिल्कुल मत भूलिएगा। सो मिलता हूँ मैं अब आपको कल की वीडियो में। Till then guys thank you so much, take care.